राधे राधे दोस्तों, देखिए आज हम hair से रिलेटेड कुछ और बातें आपको बताने वाले हैं। देखिए आप आदिवासी तेल लगा लीजिए या फिर आपके घर में जो भी तेल हो, फिगारो का कोई भी तेल लगा लीजिए, ऑलिव ऑयल लगा लीजिए, या फिर आपके पास हो नारियल तेल, कोकोनट ऑयल, ऑर्गेनिक हो या तो नॉर्मल हो, आप उसको लगा लीजिए। या तो आपके पास कोई भी ठंडा तेल हो, किसी भी कंपनी का हो, आप उसको लगा लीजिए, या तो सरसों का तेल हो, बाहर का हो या घर का हो, आप कोई भी तेल लगा लीजिए। लेकिन देखिए किसी में भी जादुई उपाय नहीं होता है। ऐसा नहीं होता है कि बस एक बार लगाया, चार बार, पांच बार लगाया और फट से आपके बाल ने झड़ना बंद कर दिया, ऐसा तो बिल्कुल भी होता ही नहीं है। देखिए हमने बहुत ही ज़्यादा कोशिश किया, सारी चीज़ों को लगाया, लेकिन अभी हालांकि आदिवासी तेल तो अभी लगाते हुए हमें मुश्किल से चार ही पाँच बार हुआ है, लेकिन अभी हमें कोई उसका इफ़ेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ जिससे वाकई में जादुई उपाय होता है, जिससे हमारे बाल झड़ना तुरंत बंद कर देते हैं। आप चार से पाँच बार अगर लगाएंगे तो तुरंत इसका इफ़ेक्ट आपको दिखाई देने लगेगा, आपके बाल तुरंत झड़ना बंद हो जाता है। लेकिन इसको लगाने का थोड़ा तरीका होता है, मेथड होता है, आप उसको समझ लीजिएगा, आप पूरा वीडियो हमारा देखिएगा। देखिए दो चम्मच हमने ले लिया है methi dana. मेरा बाल छोटा-छोटा है, अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप उस हिसाब से अपना methi dana बढ़ा दीजिएगा। तो दो चम्मच methi dana हमने ले लिया है। अब हम इसे रात भर भिगा करके रख देते हैं। आधा कप पानी डालते हैं इसमें और रात भर ये भीगा रहता है। देखिए पैंतीस साल की उम्र के बाद हमारे बाल, हमारे स्किन बहुत ही दूसरे टाइप की अपने आप होने लगती है। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रात भर भिगाने के बाद जो पानी है उसका भी कलर चेंज हो गया है और ये मेथी हमारा अच्छे से भीग चुका है। कई बार मेथी लगाने के बाद लोगों के सामने ये प्रॉब्लम आती है कि मेथी बहुत ज़्यादा सूख जाता है बालों में, बाल बहुत ही कड़े-कड़े हो जाते हैं और बाल धुलते नहीं हैं अच्छे से। लेकिन मैं कुछ मेथड बताऊंगी, अगर उस मेथड से आप मेथी को अप्लाई करेंगे अपने hair में तो आपको किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है और आपके बाल चार से पाँच में झड़ने पक्का बंद हो जाते हैं। देखिए पैंतीस साल के उम्र से पहले तक तो हमने भी कभी कुछ भी ना तो अपने चेहरे में लगाया, ना तो hair में लगाया, लेकिन पैंतीस साल के उम्र के बाद तुरंत इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ने लगती है। इसलिए हम तो पैंतीस साल से पहले के लोगों से यही कहेंगे कि भाई आप पहले से ही लगानी चीज़ें शुरू कर दीजिए, जिससे आपके बालों में ये सब समस्या ही नहीं आएंगी झड़ने वाली। देखिए अब जो भी मेथी हमने भिगा करके रखा था उसको हम ग्राइंड जार में अच्छे से ग्राइंड कर ले रहे हैं। अगर आपके पास छोटी वाली जार हो तो आप उसमें अगर इसको ग्राइंड करेंगे तो ये बहुत ही जल्दी एकदम अच्छे से पेस्ट बन जाता है। देखिए हमें थोड़ा अपना पेस्ट अभी गाढ़ा गाढ़ा लग रहा था तो थोड़ा सा और पानी डाल करके दो चम्मच के करीब हमने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया। देख लीजिए इतना ही गाढ़ा, जैसे मेहंदी जैसे हम लोग घोलते हैं, बस उतना ही गाढ़ा हमें इसका पेस्ट बना करके रख लेना। मेथी है, इसके अलावा और कुछ भी हमें नहीं डालना है। देखिए हमारे बाल झड़ झड़ करके इतने कम हो गए हैं, वाकई में ये एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है। लेकिन हमने मेथी अभी चार से पाँच बार लगाया, तब से हमारे बाल झड़ने तो बंद हो गए। देखिए इस तरीके से आपको अपने मांग जो है निकाल निकाल करके बालों को डिवाइड कर करके प्यार से आपको अपने बालों में मेथी का जो पेस्ट है उसे अच्छे तरीके से अप्लाई करना है। हर तरफ, चारों तरफ जहाँ भी आपके बाल है, जहाँ भी मतलब आ, बाल है, हर चारों तरफ खूब अच्छे से दोनों हाथों का यूज करते हुए आप मेथी को खूब अच्छे से जड़ों में लगा लीजिएगा। और ये मेथी लगाते समय थोड़ा सा इधर उधर गिरता है तो आप इस बात का ध्यान दीजिएगा, उससे कोई बात नहीं है। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। देखिए आगे के बाल ही सबसे ज़्यादा झड़ने शुरू हो जाते हैं, तो आगे भी थोड़ा और ज़्यादा अच्छे से हमने लगा लिया है। फिर उसके बाद पीछे और चारों तरफ जितना बचा था हमने अच्छे से इसको पूरे बाल में अप्लाई कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान देना पड़ेगा। देखिए किस तरीके से और बड़े प्यार से लगाइएगा। बाल इतने ज़्यादा झड़ रहे हैं, लेकिन मेरे बाल हालांकि अब झड़ने बंद हो गए हैं। अब न्यू हेयर देखते हैं कब तक आता है, आदिवासी तेल से आता है या क्या आता है। अगर आदिवासी तेल का इफ़ेक्ट हमें अपने ऊपर दिखलाई देगा तो हम आपको ज़रूर से ज़रूर बताएंगे। देखिए बालों को मोड़ करके हमने क्लैचर लगा ली और फिर एक बड़ा पन्नी लेकर के आप चारों तरफ इसको लगा लीजिएगा। इससे आपके डेढ़ घंटे तक ये आपको अपने बालों में लगा करके रखना है और पन्नी से लगाने से आपके बाल सूखेंगे।